हेलो दोस्तों, welcome to my channel. Subscribe करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए।
हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज आपके सामने है himachal pradesh के समाचार। शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह ठाकुर कोरोना पॉजिटिव पाए गए, सुरक्षाकर्मी भी संक्रमित पाए गए हैं। आइए विस्तार से जानते हैं। himachal pradesh के शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह ठाकुर के कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। गुरुवार सुबह मनाली में करवाए गए टेस्ट की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। वहीं मंत्री के सुरक्षाकर्मी की कोरोना रिपोर्ट भी पॉजिटिव पाई गई है। जानकारी के अनुसार मंत्री ने शिमला से कुल्लू लौटकर देवी देवताओं से मिलने जाने से पहले एहतियात बरतते हुए कोरोना टेस्ट करवाया था, जिसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। इसके साथ ही रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद मंत्री स्टाफ सहित होम आइसोलेट हो गए हैं। उन्होंने ट्वीट कर खुद इसकी जानकारी दी है। कहा कि उनका स्वास्थ्य बिल्कुल ठीक है और चिकित्सकों की सलाह के अनुसार वह अपने घर पर आइसोलेट हुए हैं। अगली जो हेडलाइन है वो है हिमाचल 2 नवंबर से खुलने वाले स्कूलों में जनवरी और फरवरी में भी हो लगेगी नियमित कक्षाएं। आइए विस्तार से जानते हैं। बच्चों की पढ़ाई जारी रखने के लिए ऑनलाइन शिक्षण सामग्री व्हाट्सएप से भेजी जा रही है। ऑनलाइन फर्स्ट टर्म परीक्षाएं भी ली गई है। सेकंड टर्म परीक्षाओं की तैयारी शुरू हो गई है। ई पी टी एम भी विभाग 2 बार कर चुका है। अब प्रदेश में पहले के मुकाबले हालात कुछ सामान्य हो रहे हैं। 2 नवंबर से सरकार ने 9वीं से 12वीं कक्षा की नियमित कक्षाएं लगाने का फैसला लिया है। ऐसे में शिक्षा विभाग ने इस बार शीतकालीन स्कूलों में जनवरी और फरवरी की छुट्टियां नहीं देने का फैसला लिया है। इन 2 माह में भी स्कूल खोलने का प्रस्ताव तैयार किया गया है। इसके साथ ही इस मामले को भी कैबिनेट मंजूरी के लिए भेजा जाएगा। विभागीय अधिकारियों का कहना है कि मार्च से स्कूल बंद होने के चलते टीचिंग डे प्रभावित हुए हैं। सिलेबस पूरा करने और बच्चों की पढ़ाई को गति देने के लिए सर्दियों की छुट्टियां नहीं दी जाएगी। कोरोना के चलते चलते पहले ही स्कूलों की छुट्टियों का कोटा पूरा कर लिया गया है। इसके साथ ही स्कूल कॉलेज खोलने के एसओपी बनाने में जुटे अधिकारी। प्रदेश में 2 नवंबर से स्कूल कॉलेज और कोचिंग संस्थानों को खोलने की एसओपी बनाने में विभागीय अधिकारी जुट गए हैं। 1-2 दिन के भीतर इसे तैयार कर लिया जाएगा। केंद्र सरकार की एसओपी का शिक्षा निदेशालय के अधिकारी मंथन कर रहे हैं। इसके अलावा पड़ोसी राज्यों के एसओपी को भी खंगाला जा रहा है। धन्यवाद।